हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 27 जून 2019 और यह हमारी 185वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं तो वो भी आपको याद रखनी है। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम चाहे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हम आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस जगह भारत की सबसे बड़ी फिल्म सिटी बनाई जाएगी? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है वाराणसी। वाराणसी में भारत की सबसे बड़ी फिल्म सिटी बनाई जाएगी। दोस्तों हाल ही में कैबिनेट से यह प्रस्ताव पास हुआ है, भारत की सबसे बड़ी फिल्म सिटी वाराणसी शहर में बनाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर को कैमरे से लैस किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों दिल्ली शहर को। दिल्ली शहर को कैमरे से लैस किया जाएगा। कैमरे से लैस यानी पूरी दिल्ली में कैमरे लगाए जाएंगे। दोस्तों हाल ही में यहाँ के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने 1,40,000 कैमरे लगाए जाने का प्रस्ताव पास किया है दिल्ली में, जिससे पूरी दिल्ली को कवर किया जाएगा कैमरों के द्वारा। अब पूरी दिल्ली पर कैमरों के द्वारा नजर रखी जाएगी। दोस्तों अब बात आई है दिल्ली की, तो आपको मैप में दिल्ली के बारे में बता दें। मैप में ये जगह दिल्ली को दर्शाती है। दिल्ली के गवर्नर हैं अनिल बैजल और मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। दोस्तों 1911 में भारत की राजधानी दिल्ली बनाई गई थी। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हाल ही में जो आरआरबी एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया है कि भारत की राजधानी दिल्ली को कब गठित किया गया था, जिसका सही ऑप्शन है दोस्तों 1911 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री के नाम पर फोटो स्टूडियो बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बीजू पटनायक। बीजू पटनायक के नाम पर हाल ही में एक फोटो स्टूडियो बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें बीजू पटनायक ओडिशा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और अब इनके बेटे नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। दोस्तों इन्हीं के नाम पर यानी बीजू पटनायक के नाम पर एक फोटो स्टूडियो ओडिशा में बनाया गया है। हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर ने इस्तीफा दिया है, वो कौन है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बिरल आचार्य। बिरल आचार्य आरबीआई के डिप्टी गवर्नर थे जिन्होंने हाल ही में इस पद से इस्तीफा दिया है। दोस्तों आरबीआई के डिप्टी गवर्नर बिरल आचार्य ने कार्यकाल खत्म होने से छह माह पहले ही इस्तीफा दिया है।
दोस्तों, यह सात माह में दूसरी घटना है आरबीआई के साथ। आरबीआई के उच्च अधिकारी अपना पद छोड़ रहे हैं। इससे पहले दोस्तों, आरबीआई के गवर्नर उर्जित पटेल ने भी आरबीआई के गवर्नर पद से इस्तीफा दिया है। दोस्तों, मौजूदा अगर बात करें तो आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। दोस्तों, अब बात आई है आरबीआई की तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आरबीआई के बारे में बता दें। आरबीआई का full form Reserve Bank of India होता है। आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई, महाराष्ट्र में है। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 यानी 1935 में की गई थी और आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। तो दोस्तों, इतना आपको आरबीआई के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसे सागर का अपर कलेक्टर बनाया गया है? दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है संदीप जी आर. हाल ही में संदीप जी आर को सागर का अपर कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों, Madhya Pradesh सरकार ने 25 आईएएस अधिकारियों के ट्रांसफर किए हैं हाल ही में। इनमें अधिकांश 2013 और 2014 बैच के ऑफिसर हैं। दोस्तों, स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी आपको बता दें तो हर्षल पंचोली को इन्हें जिला पंचायत सीईओ टीकमगढ़ में बनाया गया है। हिमांशु चंद्र इन्हें सीईओ जिला पंचायत छतरपुर बनाया गया है। वहीं बाल गुरु के को इन्हें सीईओ जिला पंचायत पन्ना बनाया गया है। तो दोस्तों, इन सभी के बारे में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में प्रॉपर्टी की दरें कब से कम हो जाएंगी? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है एक जुलाई। एक जुलाई से Madhya Pradesh में प्रॉपर्टी की दरें कम हो जाएंगी। दोस्तों, आपको बता दें, Madhya Pradesh में कहीं भी प्रॉपर्टी की कीमतें नहीं बढ़ेंगी, बल्कि एक जुलाई से कीमतें 20% कम हो जाएंगी। यह फैसला हाल ही में केंद्रीय मूल्यांकन बोर्ड की बैठक में लिया गया है। बोर्ड ने भोपाल, इंदौर, जबलपुर और ग्वालियर के कुछ चुनिंदा जगहों पर कलेक्टर गाइडलाइन या बाजार दर बढ़ाने के प्रस्ताव को खारिज कर दिया है और अब प्रदेश में कहीं भी प्रॉपर्टी की दरें नहीं बढ़ाई जाएंगी, बल्कि 20% कम की जाएंगी एक जुलाई से। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुंदेली समारोह का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में बुंदेली समारोह 2019 का आयोजन किया गया है।
दोस्तों, बुंदेली समारोह 2019 का आयोजन हाल ही में शहीद भवन में किया गया है। यह कार्यक्रम अखिल भारतीय बुंदेलखंड साहित्य और सांस्कृतिक परिषद के तत्वाधान में शुरू किया गया था। दोस्तों, यह आयोजन प्रसिद्ध कवि पद्मश्री कैलाश मडवैया के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में भी किया गया है। दोस्तों, बुंदेली समारोह को अब बुंदेलखंड दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो इतना आपको इस दिवस के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। झीलों के शहर के नाम से भोपाल को जाना जाता है। दोस्तों, प्राचीन काल में भोजताल के नाम से भी भोपाल को जाना जाता था। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व अठारह सौ चौवन यह भोपाल जिले में ही स्थित है। द्वितीय आकाशवाणी केंद्र की स्थापना 1956 में भोपाल में ही की गई थी। भारत भवन की स्थापना उन्नीस सौ बयासी यानी 1982 में भोपाल में ही की गई है। Indian Institute for Forest Management यहीं पर बनाया गया है। देश का दूसरा मास्टर कंट्रोल फैकल्टी भी भोपाल में ही बनाया गया है। ऐशबाग स्टेडियम भोपाल में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे यानी 1994 में भोपाल में की गई थी। देश की सबसे बड़ी मस्जिद, जिसे हम ताजुल मस्जिद के नाम से जानते हैं, यह भोपाल जिले में ही स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र यह भोपाल में ही लगाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया है। दोस्तों, इसके अलावा 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थी। तो दोस्तों, ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं, इनमें से कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में किस वायुसेना के एयरपोर्ट को वॉर थिएटर में बदला गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर के एयरपोर्ट को हाल ही में वॉर थिएटर के रूप में बदला गया है। दोस्तों, हाल ही में कारगिल युद्ध के 20 साल पूरे होने पर यह एयरपोर्ट को वॉर थिएटर के रूप में बदला गया है। दोस्तों, ग्वालियर के महाराजपुरा एयरफोर्स स्टेशन को वॉर थिएटर के रूप में तब्दील किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है ग्वालियर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट ग्वालियर के बारे में बता दें। ग्वालियर के किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया यानी हिंद के किलों का सरताज कहा जाता है। दोस्तों, ग्वालियर में लश्कर जो ब्रिटिश शासनकाल एक पलटन क्षेत्र था वह शामिल है। मुरार में एक ब्रिटिश छावनी थी। दोस्तों, भारत का दूसरा सूर्य मंदिर मुरार में स्थापित किया गया है।
तानसेन की समाधि, जयविलास पैलेस, गुजरी महल, मान मंदिर, मोती महल, सास बहू का मंदिर, ये सभी ग्वालियर में स्थित हैं। रूप सिंह स्टेडियम और गजरा राजे मेडिकल कॉलेज जो 1946 में बसाया गया था, यह ग्वालियर में ही स्थित है। दोस्तों, कृषि विश्वविद्यालय जो प्रदेश का दूसरा विश्वविद्यालय है, यह 2008 में ग्वालियर में ही बनाया गया है। रानी लक्ष्मीबाई शारीरिक प्रशिक्षण केंद्र जो भारत का प्रथम प्रशिक्षण केंद्र है, यह ग्वालियर में ही बनाया गया है। राजा मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय और गैस आधारित पहला विद्युत गृह जिसे हम भांडेर के नाम से जानते हैं, यह ग्वालियर जिले में ही स्थित है। Madhya Pradesh उच्च न्यायालय का एक खंडपीठ ग्वालियर जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको ग्वालियर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे बैतूल अपर कलेक्टर बनाया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है साकेत मालवीय। हाल ही में साकेत मालवीय को बैतूल अपर कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों, स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी आपको बता दें तो अभी प्रसाद को इन्हें जी सीईओ जिला पंचायत रायसेन बनाया गया है। आदित्य सिंह को इन्हें सीईओ जिला पंचायत होशंगाबाद बनाया गया है और भव्या मित्तल को इन्हें सीईओ जिला पंचायत नीमच बनाया गया है। वहीं साकेत मालवीय को बैतूल का अपर कलेक्टर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में किस मंदिर के मार्ग पर सवा दो करोड़ रुपए का द्वार बनाया जाएगा? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है खजराना मंदिर इंदौर। इंदौर के खजराना मंदिर पर सवा दो करोड़ रुपए का द्वार बनाया जाएगा। दोस्तों, खजराना गणेश मंदिर के मुख्य मार्ग पर सवा दो करोड़ रुपए का एक द्वार बनाया जाएगा। इसकी डिजाइन को खजराना गणेश मंदिर समिति ने हाल ही में बैठक में फाइनल किया है। दोस्तों, आपको बता दें, मंदिर के गर्भगृह के बाहर दर्शन व्यवस्था बदलने का निर्णय लिया गया है। गर्भगृह से बाहर स्टेपिंग की जाएगी। भीड़ कम होने पर भक्त गर्भगृह के अंदर और भीड़ ज्यादा होने पर बाहर से भगवान गणेश के दर्शन कर सकेंगे। ऐसी व्यवस्था भी हाल ही में खजराना मंदिर में की गई है। और ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सवा दो करोड़ रुपए का मार्ग जो द्वार है वह खजराना गणेश मंदिर जो इंदौर में है वहां बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहा केसरट ओजी दीना फेस्टिवल आयोजित किया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है कर्नाटक। हाल ही में कर्नाटक में केसरट ओजी दीना फेस्टिवल आयोजित किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, कर्नाटक के मंगलुरु में यह फेस्टिवल मनाया गया है। इसके तहत लोगों ने धान के खेत में कीचड़ भरे पानी में नाच गाकर मौज मस्ती की। यह फेस्टिवल पहली बारिश के जश्न के रूप में मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है केसरट ओजी दिना फेस्टिवल, यह कर्नाटक में आयोजित किया जाता है। इतिहास के अनुसार ग्वालियर शहर की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सूरज सेन। यहाँ पर सूरज सेन नहीं, सूरज सेन है। दोस्तों सूरज सेन ने ग्वालियर शहर की स्थापना की थी 8वीं शताब्दी में। दोस्तों ऐसी मान्यता है, ना कि प्रूफ मिला है। मान्यता के अनुसार ग्वालियर शहर की स्थापना 8वीं शताब्दी में सूरज सेन द्वारा की गई थी। तो ये एक दोस्तों इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, कंफ्यूजन भरा क्वेश्चन है इसलिए। दोस्तों बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, भोपाल में एटीएफ पर कितने प्रतिशत की कमी की गई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन था 5 से 10 प्रतिशत तक का टैक्स घटाया गया है एटीएफ पर। दोस्तों एटीएफ का आपको फुल फॉर्म बता दें, एटीएफ का फुल फॉर्म था एविएशन टरबाइन फ्यूल। दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग हत्याकांड किस जिले में हुआ था? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग को लेकर हाजिर होंगे। तो आज के लिए बस नमस्कार, हैव अ नाइस डे।